नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग मुद्दे की बात कार्यक्रम में एक बेहद महत्वपूर्ण मुद्दे पर बातचीत करने वाले हैं और यह मुद्दा जुड़ा हुआ है अंतर्राष्ट्रीय विषय से, है ना, आईआर से यह मुद्दा जुड़ा हुआ है और इसी के संदर्भ में हम लोग चर्चा करेंगे कि हाल ही में बांग्लादेशी प्रधानमंत्री श्रीमती Sheikh Hasina की भारत यात्रा हुई है और इस संदर्भ में उनकी भारत यात्रा का क्या महत्व है और इस लिहाज से भारत और Bangladesh के बीच का जो रिलेशनशिप है, जो मैत्री संबंध है, इसे और किस तरीके से बेहतर बनाने की कोशिश की जा सकती है इस यात्रा के माध्यम से, इस पर हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे और साथ ही इस पर भी बातचीत करेंगे कि आखिर इस यात्रा के माध्यम से दोनों देश कौन-कौन से महत्वपूर्ण समझौतों पर बातचीत करने वाले हैं या फिर बातचीत कर रहे हैं, है ना। तो आज की चर्चा में हम इन सभी मुद्दों पर एक एक कर चर्चा करेंगे और साथ ही यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि चूंकि यह जो विषय है, यह विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है और आईएएस के मेंस एग्जामिनेशन में दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आईआर का जो टॉपिक है, जो सब्जेक्ट है, यह सब्जेक्ट जीएस के पेपर फोर सॉरी पेपर टू में यह महत्वपूर्ण सब्जेक्ट के तौर पर माना जाता है, जाना जाता है, है ना। तो इस लिहाज से भी जब आप आईएएस की मुख्य परीक्षा के पाठ्यक्रम को देखेंगे तो जीएस के पेपर टू में, सामान्य अध्ययन के पेपर टू में आईआर एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट के तौर पर शामिल किया गया है और उस लिहाज से यह विषय आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। और इस कंटेक्स्ट में भारत और Bangladesh के बीच में जो हाल के समय में गतिविधियां चल रही हैं, इस पर जानना, इसकी जानकारी प्राप्त करना आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 5 से 8 सितंबर तक बांग्लादेशी प्रधानमंत्री की भारत यात्रा हो रही है। आज तारीख है 6 सितंबर। कल यानी कि 5 तारीख को Bangladesh की प्रधानमंत्री Sheikh Hasina जी भारत यात्रा पर आई और इसके बाद उनकी यात्रा का यह जो दौर है, यह दौर शुरू हो चुका है। कल वो निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर भी गई और इसके बाद अपने आगामी कुछ कार्यक्रम के अंतर्गत वो अजमेर भी जाएंगी, जहां वो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर भी जाएंगी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण गतिविधियां उनकी इस यात्रा के संदर्भ में है। बहरहाल यहाँ पर जो हमारे लिए समझने लायक बिंदु है वो ये है कि आखिर इस यात्रा में किन महत्वपूर्ण मुद्दों पर उन्होंने बातचीत की है। तो यहाँ पर मैं इन सभी मुद्दों को एक एक करके बताऊंगा। विभिन्न विषयों पर जो समझौता ज्ञापन किए गए हैं, उनसे संबंधित जो आदान प्रदान किए गए हैं, वो कौन-कौन से विषय हैं, है ना। तो यहाँ पर ध्यान से समझिएगा कि एक जो विषय महत्वपूर्ण है इस समझौते से संबंधित, वो है कुशियारा, कुशियारा नदी के जल वितरण का मुद्दा, ठीक है। पहला है कुशियारा नदी के जल वितरण का मुद्दा। यहाँ पर मैं आपको मैप के माध्यम से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यह है कुशियारा नदी, है ना, और यह है एक सुरमा नदी। यहाँ ध्यान रखिएगा, इस पर पीटी में भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि कुशियारा नदी और सुरमा नदी कहाँ पर से प्रवाहित होती है और इसका संबंध किस देश के साथ में है, हाँ। तो जो कुशियारा नदी है ये भारत और Bangladesh के बीच में एक सीमा निर्धारण का काम करती है। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा कि जो बराक नदी है जो असम से प्रवाहित होती है, तो असम से प्रवाहित होने वाली जो बराक नदी उसी को दो अलग-अलग भागों में डिवाइड किया जा सकता है, जिसमें से एक है कुशियारा और दूसरी है सुरमा। तो जो कुशियारा नदी है, कुशियारा नदी के जल का वितरण भारत और Bangladesh के बीच में एक सही अनुपात में किया जा सके, इसी के कंटेक्स्ट में इस समझौता ज्ञापन में एक महत्वपूर्ण बिंदु के तौर पर रखा गया है, देखा गया है। तो पहली बात तो ये हुई कि कुशियारा नदी के जल वितरण को लेकर करके जो एक Issue लंबे समय से चल रहा था उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की गई है। इसके साथ ही जो Bangladesh के रेलवे कर्मचारी हैं, है ना, उनका भारत में प्रशिक्षण, भारत में प्रशिक्षण की बातचीत भी इसके तहत की गई है, ठीक है। तीसरा है आईटी सेक्टर में दोनों देशों के बीच में सहयोग को बढ़ावा देने की बातचीत की गई है। इसके साथ ही साथ भारत के सीएसआईआर और Bangladesh के सीएसआईआर के बीच में भी समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। जो भारत का सीएसआईआर है उसका मतलब क्या हुआ? Council of scientific and industrial research. और उसी तरीके से जो Bangladesh का सीएसआईआर है, council for scientific and industrial research, कहने का मतलब कि वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद। तो इन दोनों के बीच में भी समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। इसके साथ साथ और जो महत्वपूर्ण संबंधों पर बातचीत की गई है वो है कि Bangladesh का टीवी चैनल, जो उसका राष्ट्रीय टीवी चैनल है, है ना, और भारत में प्रसार भारती, इन दोनों के बीच में भी समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं कि विभिन्न अलग-अलग कार्यक्रमों के स्तर पर हम दोनों एक दूसरे के साथ साझा रूप से भागीदारी निभाएंगे। इसके अलावा और मैं आपको बताऊं तो अंतरिक्ष क्षेत्र में, है ना, अंतरिक्ष क्षेत्र में भी सहयोग करने की बात इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि समझौता ज्ञापन के अंतर्गत की गई है। और एक और जो महत्वपूर्ण क्षेत्र है वो है कि जो राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी है भोपाल में, राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी भोपाल, और Bangladesh का जो सुप्रीम कोर्ट है, Bangladesh का सुप्रीम कोर्ट, एससी मैंने यहाँ पर लिख दिया है, Bangladesh के सुप्रीम कोर्ट के बीच भी तारतम्यता स्थापित करने की कोशिश इस समझौता ज्ञापन के माध्यम से की गई है। यानी कि ये टोटल सात ऐसे मामले हैं, सात ऐसे बिंदु हैं जिन पर दोनों देशों के बीच में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं हाल की यात्रा में, और इनफैक्ट यह जो हस्ताक्षर किया गया है ये आज ही किया गया है, है ना। तो इस लिहाज से ये जो सभी सात बिंदु हैं, ये सभी सात बिंदु आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं कि कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जिन पर दोनों देशों के बीच में हस्ताक्षर किए गए हैं, है ना। हम केवल यूं ही आगे नहीं बढ़ सकते ये कह करके कि हस्ताक्षर किए गए, आपको यहाँ पर अपने उत्तर में दर्शाना होगा कि कौन-कौन से ऐसे बिंदु हैं जिन पर दोनों देशों के बीच में सहमति जताई गई है। और इनमें से जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है कुशियारा नदी का जल वितरण से संबंधित जो मुद्दा है, बाकी जो अन्य छह मुद्दे हैं वो ये हैं। क्लियर? तो ये सभी जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं इसी को लेकर करके हाल के समय में यहाँ पर महत्वपूर्ण रूप से देखा जा सकता है। अब यहाँ पर मैं आपको और बताऊं कि आखिर संयुक्त वक्तव्य जो जारी किया गया है दोनों देशों के प्रधानमंत्री की तरफ से, जो ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी किया गया है उसमें क्या क्या बातें कही गई हैं। तो एक तो भारत के प्रधानमंत्री महोदय ने ये कहा कि Bangladesh जो है भारत का सबसे बड़ा विकास भागीदार है और साथ ही पूरे रीजन में, क्षेत्र में सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार भी है। रीजन का मतलब कि दक्षिण एशियाई क्षेत्र। आपको पता होना चाहिए कि सार्क कंट्रीज में भारत और Bangladesh दोनों शामिल हैं, है ना। तो इस क्षेत्र में, दक्षिण एशियाई क्षेत्र में कहा जा सकता है कि Bangladesh भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। साथ ही आईटी, अंतरिक्ष, नाभिकीय क्षेत्र में भी सहयोग को लेकर करके दोनों देशों में जो सहमति बनी है उसका जिक्र अभी मैंने किया भी। मूल तौर पर आईटी और अंतरिक्ष के क्षेत्र में जो सहयोग को लेकर करके समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं उसके बारे में मैंने आपको बताया भी, और यही बातें यहाँ पर ज्वाइंट स्टेटमेंट में भी कही गई हैं। इसके अलावा ऊर्जा और स्वास्थ्य क्षेत्र में Bangladesh को भारत की तरफ से दो बिलियन डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट भी दिया जाएगा, है ना। लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब यह हुआ कि एक ऐसी राशि दी जाएगी जो कि Bangladesh को इन दोनों क्षेत्रों में सहायता करने के लिए बेहद महत्वपूर्ण हो सकती है, और जो Bangladesh है वो इसके माध्यम से अपने यहाँ पर इन दोनों क्षेत्रों में कुछ अच्छे तरीके से, अच्छी तरह से विकास कर सकता है। साथ ही सीईपीए, है ना, सीईपीए पर भी बातचीत आगे बढ़ाने की पहल की गई है दोनों देशों के द्वारा। यहाँ पर सीईपीए का मतलब क्या हुआ? Comprehensive कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, है ना। कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट कहने का मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब ये हुआ कि दोनों देशों के बीच जो अभी वर्तमान में व्यापार की स्थिति है उसे और बेहतर करने के लिए इस एग्रीमेंट को यदि दोनों देश सहमति दे देंगे, अभी सहमति नहीं दी गई है, लेकिन यदि इस एग्रीमेंट को सहमति दे देते हैं दोनों देश, तो फिर आने वाले समय में ये दोनों देश आपस में हो सकता है कि जो व्यापार को लेकर के रुकावटें आती रहती हैं, अड़चनें आती रहती हैं, उन अड़चनों को दूर कर सकते हैं और इस लिहाज से दोनों देशों के बीच का जो व्यापार है वो और सुगम हो सकता है, है ना। यहाँ पर एक चीज़ और बात आपको मैं बता दूं कि 2026 तक, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि 2026 तक भारत के साथ में जो Bangladesh को कुछ छूट मिलती है वह छूट समाप्त होने की संभावना जताई जा रही है। वह छूट किस रूप में मिलती है? तो ड्यूटी फ्री जो व्यापार का छूट मिल, व्यापार के स्तर पर छूट मिलती है उसमें हो सकता है कि कमी आए। ड्यूटी फ्री यानी कि किसी भी प्रकार का शुल्क Bangladesh से नहीं लिया जाता है जब भी Bangladesh से कोई सामान भारत आता है तो, है ना। तो इस तरीके की जो छूट है वो हो सकता है कि 2026 तक Bangladesh को न मिले। क्यों न मिले? तो इसका कारण ये है कि आने वाले कुछ समय में Bangladesh जो है एक बेहतर विकासशील देश के तौर पर आगे आ सकता है और इस लिहाज से भारत हो सकता है कि इस तरीके की छूट देना बंद कर दे। तो इस कंटेक्स्ट में ये जो एग्रीमेंट है, ये एग्रीमेंट दोनों देशों के बीच में मुक्त व्यापार को बेहतर बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण पहल के तौर पर काम कर सकता है। क्लियर? तो यहाँ पर ये चीज़ें अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती हैं। दूसरी ओर Bangladesh के प्रधानमंत्री श्रीमती Sheikh Hasina जी ने यह भी कहा है कि हम दोस्ती के माध्यम से कोई भी काम कर सकते हैं, है ना। और इस लिहाज से भारत और Bangladesh के बीच का जो संबंध है वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये सभी बातें इन जॉइंट स्टेटमेंट्स के माध्यम से की गई हैं और साथ ही Bangladesh के प्रधानमंत्री ने भारत पर विश्वास जताया है, एक विश्वस्त मित्र के तौर पर भारत के साथ साझेदारी को आगे बढ़ाने की बात की है, है ना। यहाँ पर देखो दोस्तों, एक चीज़ और महत्वपूर्ण है कि जब हम भारत और Bangladesh के बीच संबंध के बारे में पढ़ रहे हैं तो कुछ अड़चने भी हैं, है ना। जाहिर सी बात है, जब आप किसी के साथ में सहयोग करते हैं, किसी के साथ में आप बातचीत करते हैं, तो कुछ ऐसे भी बिंदु होते हैं जिसमें दोनों के बीच में टकराहट हो सकती है।
और कुछ जो ऐसे बिंदु हैं उनको सॉर्ट आउट करने की आवश्यकता होती है, है ना। और उन्हीं में से एक बिंदु है तिस्ता नदी जल विवाद से संबंधित मुद्दा, है ना। तिस्ता नदी को लेकर करके अभी तक दोनों देशों में एक स्पष्ट सहमति नहीं बनी है और इसको लेकर करके हाल में जो यात्रा शुरू हुई है Bangladesh की प्रधानमंत्री की, इस संदर्भ में भी एक आशा जताई जा रही है कि हो सकता है कि इसको लेकर करके कुछ रिजल्ट सामने आए, है ना। खैर ये तो अभी आने वाला जो समय है एक दो दिनों में और क्लियर पता चल पाएगा। बहरहाल यहाँ पर एक और जो मुद्दा है उस मुद्दे की चर्चा भी यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाती है और ये है चिटगांव हिल ट्रैक्ट का मुद्दा, है ना। चिटगांव हिल ट्रैक्ट जो है ना, ये Bangladesh और जो मिजोरम है उसके साथ में ये विषय बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। ये Bangladesh का ही अंग है जो चिटगांव हिल ट्रैक्ट है, हिल एरिया जो है, और मिजोरम के साथ में इसकी सीमा लगती है जो कि भारत का एक महत्वपूर्ण उत्तर पूर्वी राज्य है, है कि नहीं। तो यहाँ पर जो है कुछ चकमा समुदाय रहते हैं और उन चकमा समुदाय के लोगों की मांग बहुत समय से रही है कि उनको इस क्षेत्र में स्वायत्तता प्रदान की जाए। उनको जब स्वायत्तता मिलेगी तब वे अच्छे तरीके से अपना जीवन यापन कर सकते हैं और इस लिहाज से ये जो समुदाय है हाल के समय में फिर से अपनी बातें कह रहा है कि इनकी मांग पूरी की जाए। यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि इस संदर्भ में जो चकमा समुदाय चकमा समुदाय से संबंधित एक समझौता भी किया गया था उन्नीस सौ संतानवे में, है ना, 1997 में, ठीक है, 1997 में चिटगांव हिल ट्रैक्ट को लेकर करके एक समझौता, एक समझौता क्या कहें उसको अकॉर्ड कहा जा सकता है, एक सहमति बनी थी कि इस क्षेत्र में, इस पार्टिकुलर रीजन में जो भी कानून और व्यवस्था है उस कानून व्यवस्था की देख रेख करने के लिए, उसका सुपरविजन करने के लिए एक परिषद का गठन किया जाएगा। और इस लिहाज से जब वह परिषद सही तरीके से इनका निरीक्षण करेगी तो फिर वो धीरे-धीरे अपनी स्वायत्तता, अपनी जो आत्मनिर्भरता है उसको पा सकते हैं। लेकिन अभी तक उसको फुलफिल नहीं किया जा सका है और इसी को लेकर करके चकमा समुदाय जो है आए दिन इसका विरोध करते रहती है कि जो अकॉर्ड पर साइन किया गया था उन्नीस सौ संतानवे में उसे अभी तक फुलफिल क्यों नहीं किया जा सका है। तो इस लिहाज से ही यहाँ पर ये जो मुद्दा है ये मुद्दा अभी महत्वपूर्ण हो गया है क्योंकि Bangladesh की प्रधानमंत्री भारत आई हुई हैं और फिर से ये जो चकमा समुदाय है ये चाह रहे हैं कि यदि वर्तमान में ये जो मुद्दा है ये मुद्दा यदि सॉर्ट आउट हो जाता है, रिजॉल्व हो जाता है तो फिर इनके लिए आसानी हो सकती है, है ना। तो ये सभी कुछ ऐसे विषय हैं जिस पर दोनों देशों को मिलकर के ध्यान देने की आवश्यकता है।
आगे हम बात करें तो 2021 में दोनों देशों के बीच में द्विपक्षीय संबंधों का 50 वर्ष पूरा हुआ था। कैसे 50 वर्ष पूरा हुआ था? तो 1971 में जब क्या हुआ था, 1971 में आपको ध्यान है क्या हुआ था? 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच में एक बहुत ही बड़ा युद्ध हुआ था, है कि नहीं, याद है? और इसी युद्ध के परिणाम स्वरूप Bangladesh का उद्भव हुआ था, है ना। जो पूर्वी पाकिस्तान था, पूर्वी पाकिस्तान ही क्या बना था, Bangladesh बना था। तो इसी Bangladesh के साथ में जब भारत के संबंध को लेकर करके बातचीत की जाती है तो 1971 से लेकर के 50 वर्ष यदि हम देखें तो 2021 में 50 वर्ष पूरे होते हैं। और भारत ने Bangladesh की आज़ादी के संदर्भ में बड़ी भूमिका निभाई थी। इनफैक्ट वर्तमान में भी जब Bangladesh की प्रधानमंत्री भारत आई हैं तो उन्होंने वर्तमान में भी भारत का शुक्रिया अदा किया है कि किस तरीके से उस दौरान भारत के जो भी राजनैतिक नेतृत्वकर्ता थे उन्होंने Bangladesh को आज़ाद कराने में बड़ी भूमिका निभाई थी, है ना। तो वर्तमान में जो भारत और Bangladesh का संबंध है ये लगभग 50 वर्ष से भी अधिक हो चुका है और इस लिहाज से दोनों देशों के बीच में जो संबंधों में तनाव की स्थितियां अलग-अलग मुद्दों पर पैदा होती हैं, जैसे कि तीस्ता नदी विवाद, जैसे कि जो चकमा समुदाय को लेकर करके एक विवाद की स्थिति है, तो इन विवादों को दूर करते हुए और कुछ ऐसे भी विवाद हैं जो कि सीमावर्ती इलाकों से संबंधित विवाद हैं, घुसपैठ से संबंधित विवाद है, तस्करी से संबंधित विवाद है, इन सभी स्थितियों को सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है। और जब इस पर काबू पा लिया जाएगा, जब इस पर नियंत्रण पा लिया जाएगा, तो फिर यह जो संबंध है यह और बेहतर हो सकता है। तो इस संदर्भ में भारत ने दरअसल पहले पड़ोस की नीति को तवज्जो दी है। पहले पड़ोस की नीति भारत की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विदेश नीति है दोस्तों, और इस लिहाज से भारत कोशिश कर रहा है कि इस नीति के माध्यम से Bangladesh के साथ में जो भी विवाद के मुद्दे हैं उन मुद्दों को समाप्त किया जा सके। यहाँ पर ये चीज़ ध्यान में रखना कि Bangladesh जो है वो भारत के लिए कई मामलों में एक महत्वपूर्ण की के तौर पर काम कर सकता है। कैसे? कि Bangladesh का, Bangladesh के साथ में भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा है, है ना। ये ध्यान रखिएगा कि Bangladesh के साथ भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा है, है ना।
जो लैंड बॉर्डर हम कह सकते हैं। और इस लिहाज से, इस कारण से जो भारत का उत्तर पूर्वी इलाका है, उत्तर पूर्वी क्षेत्र है और उत्तर पूर्वी पूर्व के जो राज्य हैं उनके साथ में Bangladesh की कनेक्टिविटी और बेहतर हो सकती है। और जब हम Bangladesh के साथ संबंध बेहतर करेंगे तो हमारा जो उत्तर पूर्व का इलाका है वो और बेहतर तरीके से विकास कर सकता है। तो एक तो महत्वपूर्ण फैक्टर यहाँ पर यह है ताकि भारत और Bangladesh के बीच का जो संबंध है वो और अच्छा हो सके। दूसरा एक फैक्टर ये है कि Bangladesh से होते हुए जो दक्षिण पूर्वी एशियाई देश हैं, है ना, दक्षिण पूर्वी एशियाई देश हैं, उनके साथ भी भारत एक अच्छी अच्छा संबंध स्थापित कर सकता है Bangladesh से होते हुए, है कि नहीं। तो इस लिहाज से भी Bangladesh एक महत्वपूर्ण फैक्टर के तौर पर काम कर सकता है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि Bangladesh अपने जो समुद्री निर्यात वगैरह है उसके लिए दरअसल मलेशियाई या फिर जो इंडोनेशियाई बंदरगाह हैं उनका इस्तेमाल करता है। भारत Bangladesh के साथ में सहमति की बनाने की कोशिश कर रहा है कि यदि Bangladesh भारत के जो बंदरगाह हैं उनका इस्तेमाल करे तो फिर दोनों के बीच का जो एक व्यापारिक संबंध है वो और बेहतर हो सकता है। तो ये सभी कुछ ऐसे पहलू हैं जिन पर अभी विचार करने की ज़रूरत है और हो सकता है ऐसी आशा की जा सकती है कि आने वाले समय में दोनों देश इस संदर्भ में और बेहतर निर्णय ले सकें। तो आज की चर्चा में हमने भारत और Bangladesh के बीच का जो वर्तमान में संबंध का दौर है इसको समझने की कोशिश की। पूर्व में क्या स्थिति थी, 50 साल पहले की क्या स्थिति थी, इसको मैंने आपको ब्रीफ में बताया। और आगे आने वाले समय में जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, जो अड़चन वाले बिंदु हैं, उनको कैसे सॉर्ट आउट किया जा सकता है, कैसे उसको समाप्त करने के लिए दो दो दोनों देशों को काम करने की ज़रूरत है, इस पर भी हमने चर्चा की। तो आज हम इस बिंदु पर समाप्त करते हैं डिस्कशन। लेकिन समाप्त करने से पहले एक सवाल देख लीजिए। सवाल इसी चर्चा पर आधारित है। हाल के समय में Bangladesh की प्रधानमंत्री भारत की यात्रा पर रही हैं। उनकी यात्रा भारत Bangladesh संबंध को और बेहतर करने के दृष्टिकोण से कितनी महत्वपूर्ण है? बहुत ही सीधा सा सवाल है। जिन सात बिंदुओं पर दोनों देशों के बीच में समझौते हुए हैं उनके बारे में बताना है, जो जो अड़चन के बिंदु हैं उनके बारे में बताना है और जो भविष्य की संभावनाएं हैं उन संभावनाओं का जिक्र भी आपको अपने उत्तर में करना है और इस तरीके से आपका ये जो उत्तर है कंप्लीट हो सकता है। आज मुद्दे की बात में इतना ही। मिलते हैं किसी और मुद्दे की बात कार्यक्रम में किसी और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। All the best.